हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to exam master channel. और पेट एग्ज़ाम का लेवल अगर आपको समझना है, यानी लेखपाल या UPSSSC से आप नौकरी चाहते हैं और इंटर पास अगर आप हैं, ट्रिपल सी की ज़रूरत नहीं है, हर ट्वेल्थ पास बच्चा ये टेस्ट दे सकता है। और इसके SYLLABUS के अकॉर्डिंग कैसे प्रश्न आएंगे, एक छोटा सा मॉडल पेपर आप देखिए दोस्तों, क्योंकि अगर आप ऐसे प्रश्नों की तैयारी में मशरूफ़ रखेंगे खुद को और ऐसे प्रश्नों की तैयारी करेंगे तो मतलब सामान्य अध्ययन में काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि पेट एग्ज़ाम 2021 में पहली बार होने जा रहा है। और अगर सोचो आप कितने लकी होगे अगर आप इस एग्ज़ाम को पहली ही बार में निकाल लेते हो तो। पहला क्वेश्चन देखो, लेवल देखना, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना। पेट एग्ज़ाम की पूरी सीरीज़ आपके सामने रख दी जाएगी, जिससे आप इंटर पास करते ही पेट एग्ज़ाम को पहली बार में निकाल लो और सफल हो जाओ। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा क्या है? What is the international date line. अब आप सोचिए अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के बारे में मैं आपको सबसे पहले तो इसका उत्तर बताऊंगा और फिर बताऊंगा कि ये है क्या। पृथ्वी पर खींची गई 180 डिग्री देशांतर जो है वही अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा होती है। अब आप कहोगे एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर क्या है, तो दोस्तों ये ग्रीनविच, देखो जीरो डिग्री देशांतर ये एक अलग चीज़ हो गई, 180 डिग्री देशांतर का मतलब ये पूरा गोला हुआ 360 का, ठीक है। तो इसके बीच से एक देशांतर रेखा खींची गई जो कि 180 डिग्री की है, और इसके 180 लाइन इधर होती है, 180 लाइन इधर होती है, तो टोटल 360 लाइंस पर देशांतर हुए, टोटल 360 देशांतर हुए, ठीक है। एक देशांतर से दूसरे देशांतर का जो समय होता है वो चार मिनट का होता है। तो ये लेक्चर में अक्षांश और देशांतर EXam Master सर्च करिए, आपको मिल जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देखिए, बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जाना जाता है, यानी what name is Ganga known in Bangladesh, है ना। बांग्लादेश नामक देश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? इसका सही जवाब होगा दोस्तों, गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा नाम से जाना जाता है। गंगा नदी उत्तराखंड राज्य के उत्तरकाशी जिले में गोमुख के निकट, कहाँ? गोमुख के निकट गंगोत्री हिमनद से निकलती है और देवप्रयाग के ऊपर से ये भागीरथी बन जाती है। मैदानों में गंगा और बांग्लादेश में इसे पद्मा के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा, पद्मा बिल्कुल सही जवाब है। निम्नलिखित में से कौन सी एक रोपड़ फसल नहीं है? सोचिए, लेखपाल बनना है, खेती किसानी फसल से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पर मैं आपको देने जा रहा हूँ, क्योंकि Exam Master की जो सीरीज़ होती है वो क्वेश्चन को 90% एग्जाम में फंसा देती है, मतलब एज it is question आ जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक रोपड़ फसल नहीं है? चाय, कॉफ़ी, गेहूं और रबर में से मैं आपको बता दूं, रोपड़ फसल आपने सुना है कि रोपड़ फसल क्या होती है। रोपड़ फसल का मतलब क्या होता है? एक धान्य कृषि होती है। क्या? धान्य कृषि, ठीक है, जिसकी ज़्यादा से ज़्यादा व्यापक पैमाने पर खेती की जाती है। तो गेहूं जो है ये रोपड़ फसल नहीं है, गेहूं की रोपाई नहीं होती है। बाकी चाय की रोपाई होती है, नारियल, सुपारी, पिस्ता, काजू, रबड़, कॉफ़ी, पान, गन्ना, केला, अनानास, सिसाल, ये सारी रोपड़ फसल में आती हैं। यानी गेहूं बोया जाता है, इसकी बुआई होती है, किसान भाई सब जानते होंगे, गेहूं की बुआई होती है, ठीक है, बोया जाता है। और धान्य जो होते हैं जैसे चाय हो गई, कॉफ़ी हो गई, रबर हो गई, इनके पौधे लगाए जाते हैं, यानी रोपे जाते हैं। जैसे धान रोपते हैं ना लाइना लगा के, वही बात है, अब समझ लो। अब गेहूं क्या है, छींट के बोया जाता है बीज। आगे देखिए, किस संवैधानिक पदाधिकारी के चुनाव में समानुपातिक प्रतिनिधित्व की विधि अपनाई जाती है? किस संवैधानिक पदाधिकारी के चुनाव में समानुपातिक प्रतिनिधित्व की विधि अपनाई जाती है? The method of proportional representation is adopted in the election of which constitutional office? राज्यपाल, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री या राष्ट्रपति? देखो संविधान से भी पांच क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। टॉपिक ढेर सारा दे दिया है, लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें तो सही जवाब होगा दोस्तों राष्ट्रपति का निर्वाचन जो है ये समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली और एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा होता है। तो जवाब होगा प्रेसिडेंट का चुनाव ये समानुपातिक प्रतिनिधित्व विधि के द्वारा और एकल संक्रमणीय मत पद्धति के द्वारा होता है, ठीक है। इसके लिए निर्वाचक मंडल में राज्यसभा, लोकसभा और राज्यों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं। कहाँ कहाँ के? राज्यसभा, लोकसभा और राज्यों की विधानसभा से जो निर्वाचित सदस्य होते हैं वो इसमें भाग लेते हैं। अच्छा, भारत ने अपना पहला परमाणु विस्फोट कब किया था? ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन हुआ। भारत ने अपना पहला परमाणु विस्फोट परीक्षण कब किया था? जवाब होगा 18 मई 1974। जी हाँ दोस्तों, 18 मई में डेट भी आपको बता दूं, 18 मई को 1974 में स्वदेशी पहला परमाणु परीक्षण हुआ। राजस्थान के जैसलमेर जिले में पोखरण नामक स्थान पे हुआ था। कहाँ? पोखरण नामक स्थान, पोखरण, ठीक है। परमाणु पिक्चर भी आपने देखी होगी जॉन अब्राहम की, वहीं से है दोस्तों ये क्वेश्चन। भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार के अंतर्गत छुआछूत की समाप्ति शामिल है? भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार के अंतर्गत छुआछूत की समाप्ति शामिल है? यानी अब इसे चाहे तो अस्पृश्यता का अंत भी कह दे, अगर आपने अनुच्छेद 17 पढ़ा है तो बिल्कुल छुआछूत की समाप्ति समानता का अधिकार यानी राइट टू इक्वालिटी।
ये मौलिक अधिकार के अंतर्गत समानता का अधिकार, जो कि एक मौलिक अधिकार है, इसके अंतर्गत छुआछूत को समाप्त किया गया और अनुच्छेद 17 इसके लिए है। क्या है? आर्टिकल 17 इसके लिए बड़ा फेमस है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किस कारण सार्वजनिक रोष की लहर उभरी जिसके फलस्वरूप जलियांवाला बाग में ब्रिटिश द्वारा जनसंहार की घटना घटी? ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किस कारण सार्वजनिक रोष की लहर उभरी, है ना, यानी बहुत सारे लोगों में रोष, गुस्सा आ गया और जलियांवाला बाग में ब्रिटिश के द्वारा जनसंहार की घटना घटी। जवाब होगा रॉलेट एक्ट। मैं आपको बता दूं कि रॉलेट एक्ट 1919 में आया था और जिसका विरोध कर रहे थे अमृतसर पंजाब में जलियांवाला बाग में कुछ अनुयायी भारत की तरफ से, और जनरल डायर नाम का एक क्रूर सेनापति था अंग्रेजों का, जिसने उन बेचारे बेगुनाहों पर गोलियां चलवा दी और 300 से ज़्यादा लोग मारे गए थे इस नरसंहार में। और इसी घटना को जलियांवाला बाग के नाम से जाना जाता है। इसके बाद गांधी जी ने अपनी केसरी हिंद की उपाधि वापस कर दी और लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने अपनी कौन सी उपाधि वापस की थी? सॉरी, रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी उपाधि वापस कर दी थी। ठीक है, केसरी हिंद जो है ये महात्मा गांधी ने वापस की थी। ठीक है, ये प्रथम विश्व युद्ध का समय चल रहा था। नेहरू रिपोर्ट कब प्रस्तुत की गई? ये भी बहुत बढ़िया, when was Nehru report submitted. यहाँ पर ये बहुत ही टॉप क्वेश्चन है भाइयों, इस क्वेश्चन को आप एकदम बेहतरीन तरीके से तैयार कर लो, क्योंकि ये 28 अगस्त 1928 को मोतीलाल नेहरू के द्वारा नेहरू रिपोर्ट प्रस्तुत की गई। मोतीलाल नेहरू, ये मत समझ लेना जवाहरलाल नेहरू। नेहरू रिपोर्ट को अंतिम रूप से अगस्त 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन में स्वीकार किया गया और इसकी अध्यक्षता डॉक्टर अंसारी ने की थी। किसने अध्यक्षता की थी? डॉक्टर अंसारी ने की थी। भारत में जनसंख्या वृद्धि की विशेषता क्या है? भारत में जनसंख्या वृद्धि की क्या विशेषता है ये आपको बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर सही जवाब होगा, जनसंख्या वृद्धि की जो विशेषता है वो है जन्म दर में वृद्धि किंतु मृत्यु दर में कमी। ये है हमारे देश की जनसंख्या की विशेषता। वैसे तो देखा जाए 2011 की जनगणना के हिसाब से विश्व में हम जनसंख्या के मामले पे दूसरे नंबर पर हैं। पहले नंबर पर कौन है ये आप सभी जानते हैं, चाइना है ना, दूसरे पर हम हैं। तो विकास की प्रक्रिया के साथ हमारी जन्म दर तो उच्च है, लेकिन स्वास्थ्य सुविधाएं अच्छी हैं यहाँ पर, इसलिए मृत्यु दर में कमी है, तो जनसंख्या हमारी बढ़ती चली जा रही है।
1942 के आंदोलन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को किस जेल में कैद किया गया था? ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। बांकीपुर जेल में। 1942 के आंदोलन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कौन सी जेल में कैद करके रखा गया था? जवाब होगा इसका बांकीपुर जेल, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्या? बांकीपुर जेल। चलिए ये क्वेश्चन बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किस स्थान से भारत की दो महत्वपूर्ण नदियों का उद्गम होता है, जिनमें से एक उत्तर की तरफ प्रवाहित होकर बंगाल की खाड़ी और दूसरी महत्वपूर्ण नदी में मिलती है अरब सागर की तरफ प्रवाहित होती है? जवाब होगा मित्रों अमरकंटक। इसके बारे में जान लीजिए, अगर ये क्वेश्चन आ गया तो क्या करोगे? मध्य प्रदेश के अनूपपुर जिले में अमरकंटक से नर्मदा, सोन, जोहिला नदियों का उद्गम होता है। नर्मदा नदी पश्चिम की तरफ और सोन नदी पूरब की ओर बहती है। नर्मदा किधर पश्चिम, सोन किधर पूरब, ठीक है। ग्लोब में हमेशा ईस्ट जो है ये राइट होता है और वेस्ट जो है ये लेफ्ट होता है। पृथ्वी के गोला में आप समझ लो, ये ईस्ट पार्ट है, ये वेस्ट है, ठीक है। तो ऐसे अगर आप पेट एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं, पहली बार में निकालना चाहते हैं, तो बेहतरीन नोट्स पढ़ो यार। चौरानवे बावन छब्बीस चौहत्तर बानवे पर हमारा कोर्स ले लो। बहुत ही सस्ता, बहुत ही अच्छा, इंटर पास लोगों के लिए एकदम लेवल की तैयारी पेट एग्ज़ाम की। बस इस व्हाट्सअप नंबर को सेव कर लो, अपना नाम और जिला का नाम लिख करके भेजो और फिर देखो पेट एग्ज़ाम के टेस्ट में पहली ही बार में धुआं धुआं कर दोगे आप सभी लोग। सोचो बोर्ड एग्ज़ाम पास करते ही यार नौकरी के लिए एलिजिबिलिटी क्रॉस कर लो, क्या बढ़िया बात है UPSSSC में। अरे कुछ नहीं तो लेखपाल बन करके खेत ही नापोगे आराम से। तो सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। वीडियो को कर दें लाइक शेयर और चैनल को कर दें subscribe. Thank you so much.